जय हिंद दोस्तों, इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो यूपी स्कॉलरशिप को लेके एक नया लेटेस्ट न्यूज़ निकल के आ रहा है कि 60 परसेंट से अधिक मार्क्स आएगा तभी मिलेगी स्कॉलरशिप, ठीक है। आज का जो डेट है वो कितना है, अट्ठाईस अप्रैल, अट्ठाईस अट्ठाईस चार दो हज़ार बाईस को ये न्यूज़ लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रहा है कि अगर आपका 60 परसेंट से ज़्यादा मार्क्स आएगा तभी आपको स्कॉलरशिप मिलेगी, ठीक है। तो बहुत बड़ा अपडेट है, हर साल ये आपका लागू होगा क्योंकि इस साल देखने को मिला है कि बहुत सारे स्टूडेंट्स को स्कॉलरशिप नहीं मिल पाई है। इस कारण से सरकार के द्वारा या फिर कल समाज कल्याण विभाग के द्वारा नियम लगाया जाएगा हर साल कि जो भी स्टूडेंट साठ परसेंट से ज़्यादा नंबर पाएगा उसी को छात्रवृत्ति, उसी को उसी को स्कॉलरशिप मिलेगा। बाकी साठ परसेंट से अगर कोई कम पाता है नंबर या फिर मार्क्स तो उसको स्कॉलरशिप नहीं दी जाएगी, ठीक है। तो चलिए देखते हैं न्यूज़ क्या है। यहाँ पे देखें न्यूज़ में क्या क्या कहा जा रहा है, साठ परसेंट से अधिक या फिर ज़्यादा अंक पर ही मिलेगी छात्रवृत्ति। यहाँ पे देखिए, सामान्य गरीब छात्रों के लिए प्रस्ताव तैयार, अभी कम अंक पर भी मिल मिल जाती है सुविधा, ठीक है। अगर साठ परसेंट से कम भी अगर इसको रहता है नंबर फिर भी आपको स्कॉलरशिप मिल जाती है, लेकिन आने वाले समय में, आने वाले साल में आपको ऐसा देखने को नहीं मिलेगा। जिसका भी नंबर साठ परसेंट से ज़्यादा होगा उसी को स्कॉलरशिप मिलेगा। यहाँ पे देखें तो जो न्यूज़ निकल के आ रही है वो आ रही है आपका लखनऊ से। तो कक्षा दस से ऊपर की कक्षाओं और व्यावसायिक पाठ्यक्रमों में पढ़ने वाले सामान्य वर्ग के गरीब छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति और फीस भरपाई की सरकारी सुविधा पाने के लिए अब हर साल साठ परसेंट से ऊपर प्राप्त प्राप्तांक लाने ही होंगे। बजट की कमी से पिछले कुछ वर्षों से आवेदन करने के बावजूद यह सुविधा पाने से वंचित रह जा रहे छात्र छात्राओं की बढ़ती दिक्कतों को देखते हुए समाज कल्याण विभाग ने यह प्रस्ताव तैयार किया है और जल्द ही इस प्रस्ताव को शासन की स्वीकृति के लिए भेजा जाएगा। मौजूदा व्यवस्था में सरकारी व अनुदानित शिक्षण संस्थानों में कक्षा दस से ऊपर की कक्षाओं और गैर व्यावसायिक पाठ्यक्रमों में पढ़ने वाले सामान्य वर्ग के छात्र छात्राओं को साठ परसेंट से कम अंक पाने पर ही छात्रवृत्ति फीस भरपाई की सुविधा मिल पाएगी, ठीक है। तो ये जो न्यूज़ निकल के आ रहा है सिर्फ जनरल कैटेगरी के लिए है। अगर जनरल कैटेगरी के छात्र साठ परसेंट से कम नंबर पाते हैं तो उनको स्कॉलरशिप या फिर छात्रवृत्ति नहीं मिलेगी, ठीक है। तो जनरल जो स्टूडेंट्स हैं, जो सामान्य वर्ग के स्टूडेंट्स हैं, उनको साठ परसेंट से ज़्यादा ही नंबर लाने होंगे, मार्क्स लाने होंगे, तभी आपको स्कॉलरशिप की आ, मिल पाएगी, आपका छात्रवृत्ति आपको मिल पाएगी, ठीक है। यहाँ पे देखिए, इसके अलावा व्यावसायिक पाठ्यक्रम में जहाँ काउंसलिंग से दाखिले होते हैं वहाँ भी यह व्यवस्था है। जिन शिक्षण संस्थानों में काउंसलिंग के बजाय अंकों के आधार पर दाखिले होते हैं उन संस्थानों के समान वर्ग के छात्र छात्राओं के प्राप्तांक साठ परसेंट से ऊपर होने पर ही छात्रवृत्ति व फीस भरपाई की सुविधा मिलती है। मगर अब सरकारी अनुदानित निजी शिक्षण संस्थानों के व्यावसायिक व गैर व्यावसायिक कार्यक्रमों में पढ़ रहे समान वर्ग के छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति व फीस भरपाई की पात्रता के लिए साठ परसेंट से ऊपर प्राप्त अंक हर साल लाने होंगे, ठीक है। तो इस तरह से कहा जा रहा है कि अगर आपको छात्रवृत्ति चाहिए तो साठ परसेंट से ज़्यादा नंबर लाने होंगे, ठीक है, इससे ज़्यादा आपको मार्क्स लाने होंगे। यहाँ पे देखें क्या न्यूज़ है, छात्रवृत्ति के लिए छात्रवृत्ति के लिए बजट बढ़ाने की भी मांग की गई है, क्योंकि इस साल देखने को मिला है कि आपका बजट ख़त्म हो गया, फंड ख़त्म हो गया, इसलिए समाज कल्याण विभाग के द्वारा कहा गया सरकार को कि और बजट हम लोग को प्रोवाइड करें ताकि स्कॉलरशिप सभी छात्रों को, सभी स्टूडेंट्स को मिल सके। यही नहीं, विभाग समाज कल्याण वर्ग के इन ज़रूरतमंद छात्र छात्राओं को छात्रवृत्ति व फीस भरपाई की सुविधा उपलब्ध कराने के लिए बजट बढ़ाने का अनुरोध करेगा। बता, बताते चले कि वर्ष 2019-20 के शैक्षणिक सत्र में समान वर्ग के पोस्ट मैट्रिक छात्र छात्राओं के लिए 825 करोड़ रुपए की राशि स्वीकृत की गई थी, जिसमें से एक सौ सतासी करोड़ रुपए ओबीसी के छात्र छात्राओं की छात्रवृत्ति व फीस भरपाई के लिए दिए गए थे। बाकी 638 करोड़ रुपए की राशि से समान वर्ग के या फिर जनरल वर्ग के छात्र छात्राओं को लाभान्वित किया गया था। वर्ष 2020-21 के शैक्षणिक वर्ष में या फिर सत्र में सामान्य वर्ग के पोस्ट मैट्रिक छात्र छात्राओं के लिए पहले 500 करोड़ और फिर 160 करोड़ रुपए मिले थे, ठीक है। तो इस तरह से समाज कल्याण विभाग के द्वारा सरकार को ये भी कहा गया है कि इस साल के बाद से, अगले साल से हम लोगों को ज़्यादा बजट दें ताकि सभी स्टूडेंट्स को छात्रवृत्ति मिल सके, सभी स्टूडेंट्स को आगे पढ़ने के लिए उनको स्कॉलरशिप दिया जा सके, ठीक है। तो लेटेस्ट न्यूज़ था सभी स्टूडेंट्स के लिए, जो भी स्कॉलरशिप का फॉर्म भरना चाहते हैं, जो भी स्कॉलरशिप पढ़ना चाह पाना चाहते हैं, उन सभी स्टूडेंट्स के लिए है लेटेस्ट न्यूज़। अगर आप साठ परसेंट से ज़्यादा नंबर पाते हैं तभी आपको स्कॉलरशिप मिलेगी, सिर्फ जनरल कैटेगरी के लिए, ठीक है ना। चलिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कोई भी लेटेस्ट अपडेट आता है आपके स्कॉलरशिप को लेके तो सबसे पहले आपको अपडेट किया जाएगा, सबसे पहले आपको न्यूज़ प्रोवाइड किया जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।